राजिस्तान के सवय मादोपुर जिले में इस्तित रर्थम्बो राष्टी उध्यान के नजदिक एक ऐसा धार्मिक इस्तल है जो अपनी प्राचिन्ता और आस्ता के कारण प्रिशिद है सवय मादोपुर के रेलवे स्टेशन से लगबग साथ किलोमेटर दूर जंगल की उची पहाडियों के बीच इस्तित है अम्ब्रेशर महादेव मंदिर रर्थमबो राष्टी उध्यान के मुखे दुआर से पिर्वेश करते ही हमें एक प्रकतिक सौंदेर का अनुभव होता है जहां से हमें पेदल याता शुरू करनी होती है बंच्षेत के अंदर एक किलोमेटर दूर तक पेदल चलने के बाद हम पहुशते हैं उस पवित्र इस्तल पर जहां इस्तित है 700 साल पुराना अम्ब्रेशर महादेव मंदिर वी अमरेशर महादेव का मंदिर बिर रजमान ए यहां पर स्विह हम भोलेनात के आधि अपर जल गिरता है और उस जल से लोगवाग चर्णा मत लेते है सब्सक्राइब। कि यह प्राचिन मंदिर जंगल के वीचों बीच एक उची पाड़ी पर इस्तित है जो हर साल हजारों भक्तों को अपनी और आक्षित करता है मंदिर के अंदर का बातवरन स्रद्दा और भक्ती से ओत प्रोत है जहां हर कोई आकर अपने मन की सांती और भगवान सीव का आशिर्वात प्राप्त करता है मंदिर के पास इस्तित पौरानिक कुंड एक और महत्पून इस्तल है जो इस मंदिर की पवित्ता और एतिया सिक्ता को और बढ़ाता है अम्ब्रेशर महादेव मंदिर ना केवल एक धार्मिक इस्तल है बलकि ये एक ऐसा इस्तान भी है जहां प्रकृतिक और आदमितिकता का संगम होता है हर दिन सेक्डों से दालू यां आकर अपनी सद्या व्यक्त करते हैं और भगवान सीव का आशिवाद प्राप्त करते हैं अम्ब्रेशर महादेव मंदिर अपनी प्राचिंता धार्मिक महतुता और प्रकृतिक संद्याता के गारण सवाई मादूपूर का एक एदित्ति इस्तल है जो हर किसी के दिल में एक विशेश इस्तान रखता है ये इस्तान हवेना केवल हमारी संस्कृति विशासत से जोड़ता है बलकि हमें सांती और आदमित्त्ता अन्वव भी कराता है अम्ब्रेशर महादेव मंदिर एक यात्रा एक अन्वव एक आस्ता है मैं रांत्रोप योगी बोल रहा हूं अम्ब्रेशर महादेव से मैं यहां का पुजारी हूं करीब करीब साथ पीड़ी आठ पीड़ी मेरे पहले परिवारवारों से पूजा करते वे आ रहे हैं पर मैं बने को रहते विए पचास-पक्तन साल होगे है शीव लिंक पे बाराई मैंने जल्दारा गिर्टी है